तो यहाँ तक एक बार फिर दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से आप मेरी बात को समझो कि मोस्टली हमने अभी तक क्या बात की कि जो एन टू फिक्सेशन है, एन टू जो फिक्सेशन है वो क्या होता है, दो प्रकार से होता है। एक तो होता है जैविक तरीके से और एक होता है अजैविक तरीके से। क्लियर है? एक बार अब मैं इसको रिवाइज करा रहा हूं आपको यहीं पर, ताकि आपको सारी चीज समझ में आ जाए। ठीक है भाई, चलिए। तो नाइट्रोजन का जो स्थिरीकरण है वो दो प्रकार से होता था, एक तो अजैविक तरीके से और एक जैविक तरीके से। ठीक है, सबसे पहला जो अजैविक तरीका था उसमें हम दो प्रकार से इसको स्थिरीकृत करते थे, एक तो वायुमंडलीय और एक औद्योगिक। ठीक है, तो वायुमंडलीय से हम वायुमंडल से किस प्रकार करते थे, तड़ित के माध्यम से, बिजली के माध्यम से, है ना, या जब कोई आंधी तूफान आते हैं उसके माध्यम से। तो ये हम सबको पता था कि कैसे होगा। एंड नाइट्रोजन ऑक्सीजन से मिलकर नाइट्रिक ऑक्साइड, फिर वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, उसके बाद नाइट्रिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल के आए नाइट्रिक अम्ल के माध्यम से हाँ, जमीन में आ जाता था बारिश के साथ, है ना। और जो औद्योगिक था उसमें हम क्या करते थे, उचित ताप उचित दाब। तो मैं आपको बता दूं वहां पे वैसे अपनी RBSE में मेंशन नहीं किया है, तो 200 एटीएम तो दाब चाहिए होता है और 200 डिग्री सेल्सियस ही टेम्परेचर चाहिए होता है इस औद्योगिक क्रिया को करने के लिए। तो उचित ताप 200 डिग्री सेल्सियस, उचित दाब 200 एटीएम, एटमॉस्फेयर होता है ना वायुमंडलीय दाब का जो मात्रक होता है, एटीएम होता है ना, आप जानते हैं एटीएम या बार आप इसको कह सकते हैं। तो इतने ताप और दाब पर हम एन टू और एच टू का संयोग कराकर क्या बनाते थे, अमोनिया बनाते थे। और उस अमोनिया से हम क्या बनाते थे, यूरिया। क्लियर है? तो ये जो स्थिरीकरण था वो था अजैविक कारकों से। जैविक तरीकों से, अब जैविक तरीकों से देखो, जैविक में आते हैं हमारे दो प्रकार के जीवाणु, एक तो आते हैं सहजीवी जीवाणु और एक आते हैं असहजीवी जीवाणु। क्लियर है? तो असहजीवी जीवाणु के तो हमने केवल एग्जाम्पल देख लेने थे, ठीक है भाई, जैसे एजेटोबैक्टर है, क्लोस्ट्रीडियम है, नीलहरित शैवाल है, तो ये सारे असहजीवी जीवाणु थे जो जैविक एन टू फिक्सेशन करते थे। फिर हमने देखा सहजीवी जीवाणु, तो सहजीवी जीवाणु में जो मोस्टली एग्जाम्पल आता है वो राइजोबियम का आता है, है ना। तो राइजोबियम सबसे पहले क्या करता है, एक गुलिका बनाता है, अरे यार मैं भूल गया है, मैंने आपसे ये कहा था कि मैं आज आपको गुलका दिखाऊंगा, और मैं शाम को खेत पर गया और वहाँ मैंने काट भी लिया, है ना, उस जड़ को काट के भी देखा, चलो यार सुबह ले जाऊंगा, है ना, वो तो मुझे याद नहीं रहा यार, वो तो वहीं रखी रह गई, है ना। चलो कोई बात नहीं, आपको हंड्रेड वन परसेंट में दिखा दूंगा, है ना। चलो देखिए, बिल्कुल गुलिका है, आप सोचेंगे सर क्या गुलिका है ना, बिल्कुल। तो ये जो राइजोबियम जीवाणु है सबसे पहले गुलिका बनाता है। अच्छा आपको याद है ना गुलिका कैसे बनाई जाती है, है ना, याद है? एक बार फिर मैं यहाँ पे नोट करूं, है ना, तो ध्यान से समझो। देखो पहले क्या होता था, सबसे पहले एक पदार्थ है लैक्टिन, इस लैक्टिन का स्रावण होगा, है ना, और ये जो लैक्टिन है, ये जो लैक्टिन है ना, वो राइजोबियम जीवाणु को अपनी ओर क्या करती है, आकर्षित करती है, ठीक है। तो राइजोबियम जीवाणु इस लैक्टिन से अट्रैक्ट होकर किसके पास आता है भैया, प्लांट के पास आता है राइजोबियम जीवाणु, ठीक है। और इसको स्रावित कौन करेगा, प्लांट की जड़, लैक्टिन को। यह आ गया। अब यहाँ जो जड़ होती है इसकी, और उसमें होता है मूल रोम, क्या होता है, मूल रोम। तो जो राइजोबियम जीवाणु है ना, वो इस मूल रोम के पास आ जाते हैं, लैक्टिन से अट्रैक्ट होकर आ जाते हैं। अब ये राइजोबियम जीवाणु क्या करता है, वैसे तो NCERT में अब मैं आपको बता दूं कि यही बात दी हुई है कि ऑक्सिन, साइटोकाइनिन और उनको यही रिलीज करता है राइजोबियम। वैसे प्लांट की जो जड़ है वो ऑक्सिन और साइटोकाइनिन रिलीज करेंगी, और ये नोड कारक जो मैंने आपको लिखा है वही राइट है। तो इनके सम्मिलित प्रभाव से ये जो मूल रोम होता था वो इस प्रकार कुंडलित हो जाता था, हुकनुमा। और जैसे ये हुकनुमा हुआ, क्यों हुआ ये हुकनुमा, ध्यान दीजिए, एक तो ऑक्सिन और एक साइटोकाइनिन प्लस नोड कारक, इन दोनों के सम्मिलित प्रभाव से ये जो शीर्ष था, सिरा था, वो हुकनुमा हो गया। हुकनुमा होने से क्या हुआ, इसकी कोशिका भित्ति टूटी, और कोशिका भित्ति के टूटने से क्या हुआ, जो राइजोबियम जीवाणु था वो यहाँ पर प्रवेश कर गया, कर गया प्रवेश राइजोबियम जीवाणु। अब क्या करेगा, यहाँ पर एक संक्रमण हो गया प्लांट की जड़ में, तो वह जो संक्रमण है वो मूल तंतु के पास पहुंचता है, मतलब यहाँ पहुंचता है इस स्थान पर, ठीक है। और यहाँ पहुंचता है तो पता है जो वलकुट की कोशिकाएं होती है ना, आप जानते हैं ना वलकुट वाला भाग यहाँ पर होगा, जानते हैं आप वलकुट, तो वहाँ की कोशिकाओं को डीएनए बनाने के लिए प्रेरित करता है, जिससे वो बहुगुणित हो जाती हैं। और लगातार विभाजन करते से क्या होता है, यहाँ एक इस प्रकार की गांठ बन जाती है इसे, और इसी गांठ को हम क्या बोल देते हैं, गुलिका बोल देते हैं। ठीक है, तो ये भी हमने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में देखा कि आखिर किस प्रकार ग्रंथिका या गुलिका का निर्माण होता है, है ना। उसके बाद <clears throat> उसके बाद हमने एक शब्द देखा लैग हीमोग्लोबिन। बहुत ही इंपॉर्टेंट है लैग हीमोग्लोबिन। क्या है भाई लैग हीमोग्लोबिन? गुलाबी रंग की एक प्रोटीन है। लैग हीमोग्लोबिन गुलाबी रंग की एक प्रोटीन है और वो प्रोटीन क्या काम करती है कि वो ऑक्सीजन को अवशोषित करने का काम करती है। अच्छा, क्यों करती है ऑक्सीजन का अवशोषित? क्योंकि राइजोबियम जीवाणु N2 का फिक्सेशन यदि करता है तो एक एंजाइम की सहायता से करता है जिसे हम नाइट्रोजनेज एंजाइम कहते हैं, आप जानते हैं। तो वो जो नाइट्रोजनेज एंजाइम होता है ना, वो O2 की प्रेजेंटेशन में कोई भी रिएक्ट नहीं करता, कोई भी रिएक्शन नहीं करता। तो हमें O2 को नष्ट करना होता है, खत्म करना होता है ग्रंथिका से। तो उस ग्रंथिका में आ, लैग हीमोग्लोबिन जो प्रोटीन है वो पूरी O2 को अवशोषित कर नाइट्रोजनेज को सक्रिय रखने का कार्य करती है। ठीक है, और ना, है ना, इतना करने के बाद अब हमें ये देखना था कि N2 fixation की क्रियाविधि। तो क्रियाविधि में मैंने आपको कुछ ये पॉइंट बताए डायरेक्ट ही कि इसकी जो क्रियाविधि होती है वो ग्रंथिका में संपन्न होती है। रीजन, क्योंकि वहां पर नाइट्रोजनेज एंजाइम और लैग हीमोग्लोबिन वर्णक होते हैं, है ना। फिर आपको बताना था थोड़ा बहुत नाइट्रोजनेज के बारे में कि जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है वो आयरन और मोलिब्डेनम तत्वों का बना होता है और इसका संश्लेषण राइजोबियम के निफ जीन द्वारा होता है। फिर आपको लास्ट में ये कहना था कि जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है वो निम्न समीकरण द्वारा नाइट्रोजन को अमोनिया में बदल देता है। और जो समीकरण था वो हमने बहुत अच्छे तरीके से देखा था कि N2 होती है, आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, सोलह एटीपी होते हैं और इसको वो बदल देता है किसमें, अमोनिया में। किसमें बदल देता है, अमोनिया में बदल देता है। ठीक है भाई, और सोलह एडीपी, सोलह इनऑर्गेनिक फॉस्फेट एंजाइम होता था नाइट्रोजनेज। तो आपको ये लिखना है लास्ट पॉइंट कि नाइट्रोजनेज एंजाइम निम्न अभिक्रिया की सहायता से वायुमंडल की नाइट्रोजन को, हाँ सॉरी, हाँ सही है, वायुमंडल की नाइट्रोजन को अमोनिया में बदल देता है। और फिर उसके जस्ट नीचे आपको ये समीकरण लिख देना है। तो यही है N2 fixation की क्रियाविधि, वो भी कौन सी, सहजीवी जीवाणु द्वारा।
अब तक हमने यहां तक ये बात कर ली, ठीक है, सिस्टम आपको समझ में आ रहा है। अभी हमने क्या किया, अभी हमने केवल भाई नाइट्रोजन को फिक्स किया वायुमंडल से। अब यहां से आगे मैं आपको एक बेसिक पॉइंट यहां बताना चाहता हूं, उसको आप जरा ध्यान से समझो, तभी आपको अगले कंसेप्ट समझ में आएंगे। आप क्या चला रहे हैं, आप नाइट्रोजन चक्र चला रहे हैं, ठीक है। तो पहले पॉइंट में आपने क्या किया, आपने वायुमंडल की नाइट्रोजन को जमीन में फिक्स कर दिया, कर दिया। प्लांटों ने भी ले लिया ना उसको। देखो जो अजैविक तरीके से हुई तो उसमें, अच्छा मैं आपको एक बात बता दूं कि जो प्लांट होते हैं ना, वो नाइट्रोजन को नाइट्रेट, अमोनिया यौगिक इनके रूप में ही एक्सेप्ट करते हैं। मोस्टली जो नाइट्रेट है उसी के रूप में इनको एक्सेप्ट करना होता है, ठीक है। तो अजैविक में नाइट्रेट और यूरिया के माध्यम से उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया प्लांटों ने, लेकिन जो जैविक एन टू फिक्सेशन होता है उसमें बात को जरा ध्यान से समझो। एक बात मुझे बताइए कि राइजोबियम जीवाणु ने वायुमंडल की नाइट्रोजन को किस रूप में बदला है, बताओ मुझे। अमोनिया में। किसमें? अमोनिया रूप में। अभी तो हमने पढ़ा है कि नाइट्रोजनेज एंजाइम वायुमंडल की नाइट्रोजन को अमोनिया में बदलता है। तो मैं एक बात आपको बताऊं, अमोनिया और अमोनियम यौगिक ये प्लांट के लिए बहुत ही जहरीले होते हैं, खतरनाक होते हैं। इनसे हमारे लिए भी खतरनाक ही होता है, लेकिन हम तो क्या करते हैं, अपने उस अमोनिया को यूरिया में चेंज कर देते हैं आर्निथिन चक्र के माध्यम से, ठीक है। तो अब आप बोलेंगे सर ये जहरीला है तो फिर क्यों बनाता है इसको नाइट्रोजन, आ, राइजोबियम जीवाणु, जबकि ये तो बहुत काम का है। तो भाई मैं आपको बता दूं कि जो राइजोबियम जीवाणु होता है ना, वो तो केवल वायुमंडल की नाइट्रोजन को अमोनिया में ही बदलता है बस, ठीक है। <coughs> अब प्लांट के लिए जो अमोनिया है वो तो खतरनाक है, तो प्लांट क्या करता है, उस अमोनिया को स्वांगीकृत करता है और स्वांगीकृत करके उसे अमीनो अम्ल और एट लास्ट प्रोटीन में बदलकर अपने लिए काम में लेता है। ये बीच की लिंक रिएक्शन आप याद रखो।
आपको इससे वैसे करना कुछ नहीं है, केवल अपने दिमाग में बात याद रखना मेरी कि आप जो N2 का फिक्सेशन कर रहे हैं ना, उसमें आपने जैविक स्थिरीकरण में N2 से अमोनिया बनाई है। ठीक है, ये जो अमोनिया होती है वो प्लांटों के लिए होती है जहरीली। कैसी होती है भाई? बहुत जहरीली होती है, इससे प्लांट नष्ट हो सकता है। ठीक है, तो प्लांट क्या करते हैं, प्लांट क्या करते हैं, इस अमोनिया को बदल देते हैं प्रोटीन में। किसमें बदल देते हैं? प्रोटीन में। और प्रोटीन के रूप में अपने अंदर स्थापित करके रखते हैं नाइट्रोजन को। मेरी बात समझ में आई मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं? और मैं आपको एक बात बता दूं कि शरीर की जो वृद्धि होती है वो किससे होती है? वो प्रोटीन से ही होती है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट और जो वसा होते हैं ना वो तो एनर्जी के लिए होते हैं, और जो प्रोटीन होती है वो शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। ठीक है, तो प्लांट क्या करते हैं, जो अमोनिया बनती है किसी भी माध्यम से बने, चाहे हम जैविक N2 के स्थिरीकरण की बात नहीं कर रहे, तो प्लांट उस अमोनिया, अमोनिया को डायरेक्ट किस में बदल देते हैं, प्रोटीन में। तो यहां से हमें एक बात समझ में आई कि प्लांटों के पास जो प्रोटीन है, प्लांटों की बॉडी में जो प्रोटीन है, उस प्रोटीन में वायुमंडल की नाइट्रोजन छिपी हुई है। बताओ छिपी हुई है नहीं छिपी हुई है ना? छिपी हुई। क्लियर बात समझ में आ रही है? क्योंकि N2 को हम फिक्स करते हैं अमोनिया में, और अमोनिया को जो प्लांट है वो चेंज कर देते हैं प्रोटीन में। ठीक है, अब अमोनिया को प्रोटीन में कैसे चेंज किया जाए, इसी के लिए आपकी किताब में एक हेडिंग है छोटी सी, अमोनिया का स्वांगीकरण है ना, अमोनिया का स्वांगीकरण। तो इस अमोनिया के स्वांगीकरण में आपको ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना, ना ही दिमाग लगाना है। ठीक है, केवल आप इतना याद रखो कि प्लांट क्या करते हैं, प्लांट क्या करते हैं, जो अमोनिया होती है उस अमोनिया की क्रिया अल्फा ग्लूटामेरिक अम्ल के साथ कराकर, अल्फा ग्लूटामेरिक अम्ल के साथ कराकर ग्लूटामिक अम्ल का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं, ग्लूटामिक अम्ल। और ये ग्लूटामिक अम्ल कौन है, एक प्रकार का अमीनो अम्ल है। और यदि ये अमीनो अम्ल बहुत सारे हो जाएं और आपस में जुड़कर क्या बना लेंगे, वो प्रोटीन बना लेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार होता है अमोनिया का स्वांगीकरण। यह आपको बिल्कुल भी ज़्यादा ध्यान नहीं देना, मैं आपको बता दूं आपकी बुक में कुछ इस प्रकार लिखा हुआ है कि अमोनिया और अमोनियम यौगिक प्लांटों के लिए विषाक्त होते हैं, तो ये क्या करते हैं, इन्हें प्रोटीन में बदल देते हैं अमीनो अम्लों में, जिसमें दो हेडिंग है, एक तो है अपचयनशील और एक है ट्रांसएमिनेशन। तो अपचयनशील में तो हम क्या करते हैं कि जो अमोनिया होती है वो ग्लूटामेरिक अम्ल के साथ रिएक्ट कर हम उसे ग्लूटामिक अम्ल में ट्रांसफ़र कर देते हैं, अमीनो अम्ल बना लेते हैं। और ट्रांसएमिनेज में क्या करते हैं हम, एक एमिनो अम्ल को, उसके एक अमीनो समूह को हम कीटो अम्ल को ट्रांसफ़र करके सत्रह प्रकार के अमीनो एसिड बनाते हैं। लेकिन वो आपको नहीं समझना है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। आप इतना याद रखो लिंक रिएक्शन के माध्यम से केवल समझने के लिए कि जो अमोनिया नाइट्रोजन से बनती है उस अमोनिया को प्लांट जो है वो प्रोटीन में बदलकर अपने लिए काम में ले लेते हैं, बस इतना याद रखो। और अमोनिया से जो प्रोटीन बनती है ना, उसे हम बोलते हैं अमोनिया का स्वांगीकरण। क्या बोलते हैं? अमोनिया का स्वांगीकरण। अब देखो यहां तक बात हुई। अब आपको एक बात समझनी है कि आपने वायुमंडल की जो नाइट्रोजन थी उसको फिक्स कर दिया, और फिक्स करने के बाद आपने उसको स्वांगीकृत कर प्लांटों के पास भेज दिया प्रोटीन के रूप में भेज दिया ना। अरे भाई मेरी बात समझो, अब प्लांटों के पास प्रोटीन है कि नहीं, और उस प्रोटीन में कौन छिपी हुई है? वायुमंडल की नाइट्रोजन। तो कंप्लीट रूप से आपने नाइट्रोजन को फिक्स करके उसे उत्पादों में भी बदल दिया और अपने प्लांटों के लिए दे दिया। क्लियर है? तो ये जो घटना है ये पूरी एंटो फिक्सेशन में आई। अब बात तो ये आती है भाई कि क्या आप अपनी वायुमंडल की नाइट्रोजन को उन प्लांटों के पास ही रखेंगे क्या? अरे आपको तो नाइट्रोजन चक्र चलाना है, और नाइट्रोजन चक्र का क्या मतलब है? जहां से आप नाइट्रोजन को लेके आए ना, वापस नाइट्रोजन को वहीं पर फ्री कीजिए। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? आपको तो चक्र चलाना है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि नाइट्रोजन चक्र के चार स्टेप हैं। तो पहले स्टेप में हम वायुमंडल के नाइट्रोजन को अपने प्लांटों में फिक्स कर देते हैं प्रोटीन के रूप में, कर दिया। अब मैंने आपसे ये कहा, चलिए आपने इसको फिक्स कर दिया, अब आप इसको वापस रिलीज करवाइए वायुमंडल में। किसको? नाइट्रोजन को। तब आगे के जो तीन चरण हैं, अमोनीकरण, नाइट्रीकरण और विनाइट्रीकरण, ये तीनों चरण उस छिपी हुई नाइट्रोजन को निकालकर वायुमंडल में फ्री करते हैं और तब हमारा पूरा साइकिल कंप्लीट होता है। समझ में आ गई मेरी बात? ये बेसिक बात समझना आपको बहुत आवश्यक है। एक बार फिर बताऊं, देखो कैसे। नाइट्रोजन चक्र में हमने क्या किया, वायुमंडल की नाइट्रोजन को जैविक और अजैविक तरीके से जमीन में ला ले आए। जमीन में यूं मान लो वो अमोनिया में बदल गई और अमोनिया का स्वांगीकरण करके हमें उसे प्रोटीन में बदलकर अपने प्लांटों में फिक्स कर दिया। ये बात हमने पढ़ ली। अब प्लांटों के पास जो प्रोटीन है उस प्रोटीन में छिपी हुई है हमारी वायुमंडल की नाइट्रोजन, तो हमें तो उसी नाइट्रोजन को रिलीज भी करवाना है वापस ताकि नाइट्रोजन चक्र चले, यही तो होता है। तो अब हमें नाइट्रोजन चक्र यदि चलाना है तो अब हमें सेकंड हेडिंग की बात करनी पड़ेगी और वो सेकंड हेडिंग है भैया अमोनीकरण। मैं इसका इंग्लिश नाम नहीं लिख रहा हूं, अमोनिफिकेशन इनको बोलते हैं। मैं पहले ही इनका नाम लिखा चुका हूं, नहीं लिखा है क्या? चलो नहीं लिखा है तो लिख लो, कोई बात नहीं है। अमोनिफिकेशन, ठीक है, समझ में आ गई बात अमोनिफिकेशन की। तो ध्यान से आप मेरी बात को समझो। कार्बनिक पदार्थों के विघटन से अमोनिया या अमोनियम यौगिक प्राप्त करना अमोनीकरण कहलाता है। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यदि आप उस मेरे बेसिक पॉइंट को समझ गए हों तो आपको अब यहां कोई दिक्कत नहीं आने वाली। कैसे? मैंने आपको यही एक कंसेप्ट दिया था कि आपने जो प्रोटीन के रूप में अपनी वायुमंडल की नाइट्रोजन को फिक्स किया था ना अमोनिया के स्वांगीकरण से, आपको वापस उस प्रोटीन से अपनी वायुमंडल की नाइट्रोजन निकालनी है। ठीक है, निकालनी है ना, क्लियर सी बात है। तो आप कैसे निकालेंगे मैं आपको बताऊं।
कि जो प्लांट हैं उनके पास नाइट्रोजन है, किस रूप में है? प्रोटीन के रूप में। उस प्लांट को यदि कोई जीव खाता है, कोई मनुष्य पशु जो भी है वो खाता है, पशु ने खाया तो वह प्रोटीन कहाँ ट्रांसफर हो गई? पशुओं के पास भी। तो अब जो वायुमंडल की नाइट्रोजन है वो प्लांट के पास और पशुओं के पास है प्रोटीन के रूप में, है कि नहीं? बताओ, एक बात बताओ मुझे, बताओ प्रोटीन के रूप में है कि नहीं? हमें क्या करना है यार, हमें इस प्रोटीन से ना अपने वायुमंडल के नाइट्रोजन को निकालना है, ठीक है, निकालना है नाइट्रोजन को। तो हम ये सोचेंगे, अच्छा होता क्या है अब कि जब पेड़ पौधे या पशु मृत हो जाते हैं, बात समझो मेरी, आप नाइट्रोजन को ऐसे ही रिलीज नहीं करवाएंगे, वो जब रिलीज होते हैं जब उनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो जब कोई प्लांट जिसके पास प्रोटीन है होगी भाई, और उस प्रोटीन में कौन है? आपकी वायुमंडल की नाइट्रोजन। तो जब किसी प्लांट की या पशु की मृत्यु होती है तो मृदा में, तो मैं यहाँ इसकी एक हेडिंग लिख सकता हूँ, चाहे तो आप मृदा में उपस्थित, ठीक है, तो मृदा में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ, तो कार्बनिक पदार्थ में मैं मोस्टली बात करूंगा प्रोटीन की, क्योंकि आप जानते हैं कार्बनिक पदार्थ हमारे प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट ये होते हैं, ठीक है। तो जब कोई प्लांट या पशु की मृत्यु होगी तो उसकी जो प्रोटीन है, जब वो सड़ता गलता है तो वो प्रोटीन, आप मुझे एक बात बताओ, मिट्टी में आएगी कि नहीं आएगी? मिट्टी में रहेगी ना थोड़ी बहुत प्रोटीन, है ना। तो होता क्या है, कुछ जीवाणु, कुछ जीवाणु अभी आप समझ जाएंगे, और उन जीवाणु को बोलते हैं प्यूट्रीफाइंग। क्या बोलते हैं? प्यूट्रीफाइंग जीवाणु। तो प्यूट्रीफाइंग जीवाणु मृदा में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों के विघटन से या उसका विघटन कराकर उसे अमोनिया में चेंज कर दें तो हम उस घटना को क्या बोलेंगे? अमोनीकरण बोलेंगे। क्या बोलेंगे भाई? अमोनीकरण बोलेंगे, ठीक है। तो मेरी आपको बात समझ में आई कि जो हमारा दूसरा चरण है जिसको हम अमोनीकरण कह रहे हैं, इसमें हमें क्या करना है भाई, आपके पास प्रोटीन है जिसके, जिसमें हिडन वायुमंडल की नाइट्रोजन है, तो आप उस हिडन एन टू को बाहर निकालेंगे। आप डायरेक्ट तो नहीं निकाल सकते, कुछ चरणों से हमें उसे गुजारना पड़ेगा, कुछ स्टेपों से। तो उसी के जो ये तीन स्टेप है ना, चार स्टेप थे, उनमें पहला स्टेप उसको फिक्स करने का था, लेकिन बाकी के तीन स्टेप उस N2 को रिलीज करने में लगे हुए हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है अमोनीकरण। नाम से ही पता चल रहा है अमोनिया का निर्माण। भाई प्रोटीन को तोड़ो क्योंकि उसके पास वायुमंडल की नाइट्रोजन है। तो इसी से आपको सीधी सी ये परिभाषा समझ में आ जाएगी कि मृदा में उपस्थित जो कार्बनिक पदार्थ हैं उनके विघटन से यदि हम अमोनिया या अमोनियम यौगिक प्राप्त कर लें या उसको बदल दें तो हम उस घटना को क्या बोलेंगे, अमोनीकरण बोलेंगे। ठीक है, तो सिंपल सी ये बात हुई कि दूसरे चरण में हमने उस प्रोटीन को तोड़ना स्टार्ट कर दिया। अब हम जानते हैं इरिवर्सिबल होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं। जैसे अमोनिया आपने प्रोटीन में बदली, देखो अमोनिया को पहले अमीनो अम्लों में और अमीनो अम्लों से प्रोटीन बनाया, तो आप इसको वापस रिवर्स भी तो कर सकते हैं। प्रोटीन को तोड़ेंगे तो अमीनो अम्ल में टूटेगा और अमीनो अम्ल को तोड़ेंगे तो अमोनिया में टूटेगा, यही होता है ना। तो सिंपल सी यही बात है कि आप अमोनिया या अमोनिया यौगिक प्राप्त करेंगे उससे अमोनिया, सॉरी अमोनीकरण बोलेंगे, है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे मैं लिखूं प्यूट्रीफाइंग जीवाणु द्वारा ये कार्य दो चरणों में होता है। ठीक है, अब जो दो चरण है ना उनमें पहला है प्रोटीन अपघटन। आप देखना बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगी। इस प्रोटीन अपघटन में कुछ नहीं है भाई, मैं कितनी बात आपको बता दूं कि इसमें हम क्या करते हैं, प्रोटीन को अमीनो अम्ल में तोड़ते हैं। पहले किसमें तोड़ते हैं, प्रोटीन को अमीनो अम्ल में तोड़ा जाता है। और वो जो जीवाणु होते हैं ना वो हैं हमारे क्लोस्ट्रीडियम और स्यूडोमोनास। ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम और स्यूडोमोनास। ठीक है, दूसरा है विएमिनीकरण, जिसको हम डीएमिनेशन बोलते हैं। इसमें हम क्या करेंगे कि जो हमारे अमीनो अम्ल हैं उन्हें बैसिलस जीवाणुओं द्वारा हम बदल देंगे अमोनिया में।
किसमें बदल देंगे? अमोनिया में। तो ये जो पूरा जो घटना है, जो सेकंड स्टेप है, वो क्या है भाई? अमोनीकरण है। तो आप मुझे बताइए, अब आपको कोई दिक्कत अमोनीकरण में? कंसेप्ट आपको समझ में आ गया कि हम क्यों अमोनीकरण पढ़ेंगे, क्योंकि कंसेप्ट इसका यही है कि पहले चरण में जो हम वायुमंडल के नाइट्रोजन को प्रोटीन में फिक्स कर दिया था ना, अब हमें उसे रिलीज करवाना है। तो रिलीज जब होगा जब वो प्लांट या पशु की मृत्यु हो जाए, और जब वो मृत्यु होगी तो उसकी बॉडी का जो कुछ प्रोटीन है जब वो मिट्टी में जाता है तो मिट्टी में कुछ प्यूट्रीफाइंग जीवाणु होते हैं, वो क्या करेंगे, उस प्रोटीन को तोड़ेंगे पहले अमीनो अम्ल में ये जीवाणु, और उस अमीनो अम्ल को ये जीवाणु तोड़ेगा अमोनिया में, है ना। तो इससे एक डेफिनेशन बन गई ना कि मृदा में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों के विघटन से यदि हम अमोनियम या अमोनिया यौगिक प्राप्त कर लें तो हम इस घटना को अमोनीकरण बोलते हैं। सिंपल सी बात है यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने अमोनिफिकेशन के माध्यम से अपनी प्रोटीन को जो प्लांटों के अंदर थी उसको अमोनिया में चेंज कर दिया, ठीक है। तो अमोनिया तक तो आप पहुंच गए, अब आपको पहुंचना है धीरे धीरे, तो आप पहुंच ही जाएंगे बिल्कुल, हैं, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं तो मंजिल तक तो आपको मिलेगी मिलेगी। देखिए, तो अमोनीकरण आपको समझ में आ गया। तीसरी घटना जो है वो है नाइट्रीकरण, और नाइट्रीकरण को बोलते हैं नाइट्रिफिकेशन। क्या बोलते हैं? फिकेशन। तो एक सिंपल सी बात है, अमोनिया का नाइट्रेट में ऑक्सीकरण होना नाइट्रीकरण कहलाता है, ठीक है। ये भी दो चरणों में मैं डायरेक्ट बताता हूं आपको। पहले आपके पास थी अमोनिया, इसको हमने चेंज किया नाइट्राइट में, और जीवाणु था नाइट्रोसोमोनास। दूसरा जो हमारी नाइट्राइट थी उसको नाइट्रोबैक्टर ने चेंज कर दिया इंपॉर्टेंट नाइट्रेट में। ध्यान से आप मेरी बात को समझो, आप सारी चीज समझ जाएंगे। सेकंड स्टेप में आपने क्या किया था कि प्यूट्रीफाइंग जीवाणु के माध्यम से प्यूट्रीफाइंग जीवाणु के माध्यम से आपने अपने प्रोटीन को अमोनिया में चेंज कर दिया था, कर दिया था। तो अभी हमें तो अपनी N2 निकालनी है भाई, हमें तो अपनी N2 से मतलब है। तो अब आगे क्या होता है कि अमोनिया अब मिट्टी में पड़ी हुई है, है ना। तो अगला जो स्टेप है वो चलता है नाइट्रीकरण। तो नाइट्रीकरण जैसे हेडिंग से पता चल रहा है नाइट्रेट, है ना। तो हम क्या करते हैं कि यदि अमोनिया को हम नाइट्रेट में बदल दें, सिंपल सी आप बात समझो, अमोनिया को यदि हम नाइट्रेट में बदल दें तो हम इस घटना को नाइट्रीकरण बोलेंगे। हम धीरे-धीरे सरल करते हुए जा रहे हैं, ठीक है। अब नाइट्रेट में कैसे बदलता है, वो भी दो चरणों में बदलता है। कैसे? पहले अमोनिया को नाइट्रोसोमोनास जीवाणु नाइट्राइट में बदलता है और इस नाइट्राइट को नाइट्रोबैक्टर है वो बदलता है नाइट्रेट में। किसमें बदलता है? नाइट्रेट में। तो आप मुझे बताओ, अमोनिया से अमोनिया को आपने नाइट्रेट में बदला कि नहीं बदला, इसका ऑक्सीकरण हुआ कि नहीं हुआ, है ना। ऑक्सीकरण में आपको बता दूं ना यहाँ पे कैसे होता है कि जो अमोनिया में H plus होता है ना भाई, NH3 होता है, तो जो H होता है ना उसको हम HNO2 और उसमें चेंज कर देते हैं, देखो ऐसे, ठीक है, समझ रहे हैं ना। इस प्रकार इसको हम ऑक्सीकृत कर देते हैं, समझ रहे हैं ना। आपकी बुक में जो हाइड्रोजन लगा हुआ है ना उसका मतलब यही है, इसमें ऑक्सीकरण हो रहा है, समझ रहे हैं ना। तो पता चल गया आपको नाइट्रीकरण क्या है। तो आपने अब अमोनिया को किसमें बदल दिया, नाइट्रेट में, ठीक है। अब लास्ट क्या घटना होगी, लास्ट होगी अब विनाइट्रीकरण। तो विनाइट्रीकरण क्या है, नाइट्रेट को N2 में बदलना, यही है लास्ट, N2 में बदलना विनाइट्रीकरण कहलाता है। अच्छा मैं देख लेता हूं, दिख रहा है ना आपको, एक मिनट, हाँ सही है। सुनो, हाँ विनाइट्रीकरण है। तो विनाइट्रीकरण में क्या है भाई कि नाइट्रेट को नाइ, हाँ सॉरी, हाँ सही है, नाइट्रेट को वायुमंडल के नाइट्रोजन में बदलना ही क्या कहलाएगा, विनाइट्रीकरण कहलाएगा। इसमें हमारे जो कुछ जीवाणु हैं जैसे बैसिलस है ना, थायो थायोबैसिलस डिनाइट्रिफिकेशन, है ना। तो ये हमारे कुछ जीवाणु हैं जो विनाइट्रीकरण में भाग लेते हैं। तो देखो सिंपल सी ये बात थी कि आपने पहले प्रोटीन को अमोनिया में बदला, अमोनिफिकेशन, अमोनिया को नाइट्रेट में बदला, नाइट्रिफिकेशन, उस नाइट्रेट को डायरेक्ट नाइट्रोजन बदला, डीनाइट्रिफिकेशन, जिसमें भी हमारे बैसिलस डिनाइट्रिफिकेंस जीवाणु भाग लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार आपने उसको वापस N2 में बदला और ये जो N2 है वो वापस कहाँ रिलीज हो जाएगी, वायुमंडल में चली जाएगी। तो आप मुझे बताओ, आपने इस N2 cycle को चलाया कि नहीं चलाया? चल गया ना N2 cycle, simple सी बात है। तो आपको पता चल गया आज नाइट्रोजन चक्र के बारे में, पूरी थ्योरी आपको समझ में आ गई। ठीक है, पहला स्टेप तो बिल्कुल आपके दिमाग में फिक्स है कि भाई उसमें फिक्स ही होना है। अब दूसरे स्टेप में, तीसरे स्टेप में, चौथे स्टेप में आपको चक्र चलाने के लिए जो प्रोटीन है उसको वापस नाइट्रोजन बदलना है। तो आप पहले क्या करेंगे, प्रोटीन को अमोनिया में बदलो, अमोनिफिकेशन, अमोनिया को नाइट्रेट में बदलो, नाइट्रिफिकेशन, नाइट्रेट को नाइट्रोजन बदलो, डीनाइट्रिफिकेशन। यार और क्या करना है आपको, कितना सिंपल तो है। ठीक है, चलिए, तो ये बात आपको समझ में आ गई पूरी। अब हम लास्ट में इंपॉर्टेंट रूप से इसका एक आरेख बनाकर देखते हैं। तो आरेख को आप ध्यानपूर्वक समझो कि किस प्रकार आपको बनाना है आरेख। बहुत ही इंटरेस्टिंग है इसका आरेख और आप एक मिनट में समझ जाएंगे। ठीक है, तो मेरे साथ जरा ध्यान से समझना भाई, है ना। देखो बहुत अच्छी तरीके से मैं कह रहा हूं ना, आ, लाजवाब तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा कि आपको आरेख कैसे बनाना है। आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, ये मेरा दावा है। देखो बस माइंड कंसंट्रेट, ध्यान समझो। जब भी हमें नाइट्रोजन चक्र का आरेख बनाना है तो आप बीचों बीच में लिखेंगे वायुमंडल की नाइट्रोजन। समझ में आ गई बात? सबसे पहले आरेख बनाना सीखना है मैं, तो सेंटर में आप लिखो वायुमंडल की नाइट्रोजन, लिख दिया। अब एक बात मुझे आप बताओ, वायुमंडल की नाइट्रोजन को सबसे पहले आप फिक्स करते हैं, नहीं करते, स्थिरीकृत करते हैं ना। और स्थिरीकृत के तीन तरीके मानो, ती-, देखो दो तरीके थे, जैविक और अजैविक। भाई जैविक जो तरीका है वो तो सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है, लेकिन एक हो गया वो। अजैविक हमारे दो थे, तो आप ध्यान रखना। सबसे पहले हम इधर है ना, इधर एक, इधर और एक इधर, ये तीन एरो हमें बनाने हैं। तीन एरो यहां तक दिखाई दे रहा होगा आपको, हाँ अभी काफी जगह, कोई दिक्कत नहीं है ना। बात को समझो, ये वायुमंडल की नाइट्रोजन है, इसको सबसे पहले आप फिक्स करिए। फिक्स करने के लिए हम ये सोचेंगे भाई, एक तो हम इसको अजैविक तरीके से करें और एक जैविक से। तो जैविक में तो केवल सूक्ष्म जीव ही भाग लेते हैं, तो उसके लिए केवल एक ही एरो होता है। बाकी अजैविक के लिए हमें दो एरो बनाने पड़ेंगे, क्योंकि अजैविक में दो अलग-अलग तरीके होते हैं, एक औद्योगिक एक वायुमंडल, तो दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंट है, है ना। तो देखो हमने इस प्रकार तीन एरो लगा दिए, है ना। तो सबसे पहले, सबसे पहला नंबर भाई बिल्कुल इसी का होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करते थे, वायुमंडल, वायुमंडल के माध्यम से हम N2 को फिक्स करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे। तो ये जो घटना होती है ये तड़ित के माध्यम से होती है ना वायुमंडल की, और उस तड़ित के माध्यम से हम अपनी वायुमंडल की नाइट्रोजन को किसमें बदल देते हैं, नाइट्रेट में। बदलते हैं नहीं बदलते ये आप मुझे बताओ, बदलते हैं, क्लियर आपको पता है, ठीक है। तो ये आप आराम से बना सकते हैं। अब इधर जो है वो आप करो औद्योगिक वाला, कौन सा, औद्योगिक। तो एक बात आप मुझे बताओ कि वायुमंडल की जो नाइट्रोजन है उसे आप औद्योगिक तरीके से डायरेक्ट किस में चेंज करते थे भाई, अमोनिया में। पता है ना आपको कि N to H two का संयोग करके हम उसे अमोनिया में बदलते हैं, किसके द्वारा, औद्योगिक के द्वारा। अब बचा क्या आपके पास, इधर वाला एरो जिस पे क्या आएगा, जैविक N2 fixation, जैविक N2 स्थिरीकरण। अब देखो जो जैविक N2 स्थिरीकरण होता है ना, उसमें जो भी चीज बनती है, मतलब डायरेक्ट प्रोटीन बनता है, उस प्रोटीन को कौन प्राप्त करते हैं, प्लांट, ठीक है। तो यहां तक आपको बनाना आ गया आर, आरेख, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार देखो, आपको यदि नाइट्रोजन चक्र का आरेख बनाना है तो आपको सेंटर में बिल्कुल बीचों बीच में वायुमंडल की नाइट्रोजन लिखनी है। लिख दिया। अब इसका करना है आपको फिक्सेशन। फिक्सेशन आप तीन तरीके से करते हैं, वैसे दो तरीके हैं, जैविक अजैविक, लेकिन जैविक को हम एक ही मान लें क्योंकि उसमें सूक्ष्म जीव ही भाग लेते हैं, कोई अंतर थोड़ी है उनमें। लेकिन अजैविक दोनों में डिफरेंट है, बहुत बड़ा डिफरेंट है। तो हम एक एरो जो नीचे की तरफ लगाते हैं वो हमारा पहला एरो होता है प्राथमिक, और लग भी रहा है कि भाई इसी का नंबर प्राथमिक होना चाहिए, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वायुमंडल द्वारा फिक्स करते हैं, तो उसमें बिजली भाग लेती है, तड़ित। तो तड़ित के माध्यम से हम वायुमंडल की नाइट्रोजन को नाइट्रोजन बदलते हैं ना, ये आपको पता है ना पहले चरण में। तो देखो वायुमंडल के नाइट्रोजन को तड़ित के माध्यम से नाइट्रोजन बदल दिया। औद्योगिक की सहायता से हम उसे अमोनिया में बदल देते हैं नाइट्रोजन को, तो अमोनिया में बदल दिया। और जैविक की सहायता से जो प्रोडक्ट बनता था उसे प्लांट डायरेक्ट ले लेते हैं, ले लिया भाई, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। अब आगे क्या करना है, ये जो प्लांट होते हैं इनके पास जो प्रोडक्ट होता है वायुमंडल की नाइट्रोजन का, जो कि प्रोडक्ट है, उसे कौन ले लेते हैं, जंतु ले लेते हैं। कौन ले लेते हैं, जंतु। तो यहां तक बात हो गई। अब ये तो हो गया N2 का फिक्सेशन। आप मुझे इस एरो को, सॉरी आरेख को देख के बताइए ये पूरा N2 का फिक्सेशन है कि नहीं। पादपों से लेके जंतु तक पूरी जगह फिक्स हो गई, हो गई ना। अब आपको क्या करना है, अब आपको वायुमंडल की नाइट्रोजन को रिलीज करवाना है, ठीक है। तो होगा क्या, अब स्टार्टिंग तो यहीं से करना है ना, आपको पता है दूसरा चरण चलेगा अमोनीकरण। तो यदि इस प्लांट की और इस जंतु की, ठीक है, यदि हो जाए मृत्यु, पता है ना आपको, चलो मैं इसको यहीं लगा देता हूं डायरेक्ट, आपकी बुक में तो अलग-अलग है लेकिन मैं दोनों को एक साथ लिख देता हूं। यदि इन दोनों की मृत्यु हो जाए या क्षय जिसको बोल सकते हैं, प्लांट की और जंतु की यदि मृत्यु हो जाए तो कौन सी घटना चलती है आपको पता है ना, कौन सी घटना चलती है, अमोनीकरण चलता है ना, अमोनीकरण। ये दूसरा है, ये फिक्सेशन का था। और अमोनीकरण के माध्यम से आप डायरेक्ट उस प्रोटीन को किस में बदलते थे, अमोनिया में। तो अमोनिया देखो कहाँ पर है, यहाँ पर। तो ये जो एरो है वो कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा।
यहां तक समझ में आ गई आपको बात? अमोनिया तक हो गया अमोनीकरण। अब कौन सा चरण चलेगा? नाइट्रीकरण। तो नाइट्रीकरण की स्टार्टिंग अमोनिया से ही तो होती है। तो देखो इस प्रकार सबसे पहले ये किस में चेंज होता है? नाइट्राइट में। बताओ होता है कि नहीं होता? होता है ना। आप इसको नाइट्रीकरण बोलेंगे और जीवाणु कौन सा होगा? नाइट्रोसोमोनास होगा ना। अब ये जो नाइट्रेट है, नाइट्राइट है, उसे आप किस में चेंज करते हैं? नाइट्राइट में। तो देखो नाइट्राइट यहाँ पे लिखा हुआ है तो डायरेक्ट यहाँ से एरो लग जाएगा। जीवाणु कौन सा रहेगा? नाइट्रोबैक्टर। ठीक है, समझ में आ गई मेरी बात? नहीं आई? अब ये जो नाइट्रेट है ये नाइट्रीकरण हो गया। अब क्या चलेगा? विनाइट्रीकरण। क्या चलेगा? विनाइट्रीकरण। और विनाइट्रीकरण में आप क्या करते हैं कि जो नाइट्रेट होती है उसे वायुमंडल में भेजते हैं नाइट्रोजन के रूप में, है ना। तो देखो यहाँ आपके पास नाइट्रेट अपने आप आ गया, यहाँ वायुमंडल है, तो आप इस आरेख को या इस एरो को वापस यहाँ पर ऐसे भेज सकते हैं। ये जो नाइट्रेट है इसके <clears throat> जब यहाँ पर जाएगा ना तो इस घटना को हम क्या बोलेंगे भाई? थोड़ा मैं ऐसे करके लिखता हूँ इसको, है ना, विनाइट्रीकरण। ठीक है, तो देखो ये जो नाइट्रेट थी वो विनाइट्रीकरण के माध्यम से वापस वायुमंडल के नाइट्रोजन पहुंची नहीं पहुंची? पहुंच गई। और ये जो नाइट्रेट है, आप मुझे बताओ क्या प्लांट नाइट्रेट को डायरेक्ट एब्जॉर्ब करते थे, नहीं करते थे? वायुमंडल के नाइट्रोजन को करते थे ना। तो ये वायुमंडल की नाइट्रोजन, नाइट्रेट थी तड़ित के माध्यम से, और इस नाइट्रेट को डायरेक्ट कौन ले सकते हैं? प्लांट ले सकते हैं। और कुछ मात्रा में इसका क्या हो जाता है? ह्रास हो जाता है। तो भाई देखो कितना इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग आपका ये आरेख है। नहीं आई आपको मेरी बात समझ में, है ना? तो आराम से आप इस आरेख को बना सकते हैं, नहीं बना सकते? बना सकते हैं ना। एक बार फिर देखो कैसे बनाना है, ध्यान से समझो भाई। पूरा जो नाइट्रोजन चक्र है ना वो बहुत ही सिंपल है। सिंपल क्यों है? अरे यार इसमें चार स्टेप हैं केवल।
पहला स्टेप, नाइट्रोजन को फिक्स कीजिए। और मैंने ये कहा था कि पहले स्टेप में जब आप नाइट्रोजन को फिक्स कर देंगे ना, तो वो फिक्स का मतलब है प्लांट और जंतु सभी में फिक्स हो गया। और फिक्स किस रूप में होता है? मोस्टली प्रोटीन के रूप में, वायुमंडल की नाइट्रोजन, ठीक है। अब दूसरे, तीसरे और चौथे चरण हैं, वो हैं चक्र को चलाने के लिए, अर्थात जो प्रोटीन के रूप में एन टू फिक्स थी उसको वापस रिलीज करवाने के लिए, यही थे ना। अब देखो, अब ध्यान समझो, तो सबसे पहले हम सेंटर में रखेंगे वायुमंडल के नाइट्रोजन को, रख लिया। तो पहला चरण आपको फिक्सेशन वाला करना है। तो स्थिरीकरण करेंगे तो आप याद रखो हमें तीनों तरफ इसके एरो लगा देने। अब आप आराम से लगा देंगे तीनों तरफ एरो। जब आप ये बोलेंगे यार तीन तरफ एरो हैं तो तीन प्रकार से स्थिरीकरण हमको करना है। अब तीन प्रकार कैसे हों? तो भाई स्थिरीकरण तो दो प्रकार का था, अजैविक और जैविक। तो हम याद रखेंगे यार जो जैविक है ना उसमें तो जीवाणु ही तो भाग ले रहे हैं, तो जीवाणु जीवाणु तो सब एक जैसे ही हैं, तो उसका केवल एक ही आएगा। बाकी औद्योगिक के दो, सॉरी अजैविक के दो होते हैं, औद्योगिक और वायुमंडलीय, वो दो हो जाएंगे। तो तीनों एरो पे आप आराम से लिख सकते हैं, है ना। फिर आप सोचेंगे कि भाई सबसे जो नीचे की तरफ जा रहा है ना ये प्राथमिक नंबर का है, क्योंकि ये सेंटर में है तो इसको हम पहले लेंगे। तो पहला लेंगे तो वायुमंडल के द्वारा होगा, तो यहाँ आप तड़ित लिख देंगे। और हमको पता है कि वायुमंडल के माध्यम से वायुमंडल की जो नाइट्रोजन है वो नाइट्रेट में बदलती है। तो बताओ नाइट्रेट अपने आप यहाँ पे आ जाएगा नहीं आ जाएगा। दूसरे चरण जो एरो इधर है उसमें औद्योगिक का नंबर आएगा, तो आप बोलेंगे इधर अमोनिया में बदलता है। अरे ये हम पढ़ चुके हैं भाई कि औद्योगिक माध्यम से वायुमंडल की नाइट्रोजन को हम अमोनिया में चेंज करते हैं। और इधर आएगा जैविक, जिससे प्लांट आप याद कर लेना चाहें, इसको डायरेक्ट हमें प्लांट लिखना है। तो तीन एरो फिलअप हो जाएंगे और प्लांट से आपको डायरेक्ट पहुंचा देना है जंतु के पास जो प्रोटीन है। तो ये हो गया फिक्सेशन, यहां तक समझ में आया। अब आप सोचेंगे यार दूसरा चरण है अमोनीकरण का, और अमोनीकरण में तो बनती है अमोनिया बनती है, और यार अमोनिया तो यहाँ पे है हमारे पास, तो हमें अपना एरो यहाँ तक लेके आना है, ठीक है। और हम इतनी तो थ्योरी जानते ही हैं कि भाई अमोनीकरण में हम प्रोटीन को तोड़कर अमोनिया बनाते हैं। यार प्रोटीन तो पादप और जंतुओं के पास है, और इससे जब बनाते थे जब ये मर जाते थे, क्लियर है, है ना। तो आप क्या करेंगे, ऐसे दो एरो बनाकर जंतु से इधर और इससे इधर मृत्यु वगैरह लिख के, और ये पूरा एरो ऐसे बनाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि जो प्रोटीन को तो यहाँ के लेके आना है, तो यहाँ बीच में लिख देंगे अमोनीकरण, तो अमोनिया के रूप में यहाँ छोड़ देंगे एरो को। तो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है।
अब आप सोचेंगे चलो ठीक है यार, अमोनीकरण हो गया, अब होगा नाइट्रीकरण, है ना। और नाइट्रीकरण में हमें पता है कि जो अमोनिया होती है उसे पहले नाइट्राइट में बदलते हैं और नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलते हैं। क्लियर है? तो इस अमोनिया को आप नीचे की तरफ ले जाएंगे तो नाइट्रीकरण लिखा हुआ है, जीवाणु होता है नाइट्रोसोमोनास, वो उसको नाइट्राइट में बदलता है और नाइट्राइट को नाइट्रोबैक्टर नाइट्रेट में। तो देखो अपने आप नाइट्रेट यहाँ पे आ जाएगा, तो बिल्कुल आर एक सा चल गया ना, है ना। अब नाइट्रेट जब यहाँ पे आ गया तो आप सो अब लास्ट चरण बचा आपके पास, वो है विनाइट्रीकरण। और विनाइट्रीकरण में आपको पता है कि यार जो नाइट्रोजन है ना, वो सॉरी नाइट्रेट है, उसे वापस वायुमंडल भेजना है, तो यहीं से भेज देंगे ना, यहीं से भेज देंगे ना डायरेक्ट। यदि आप एरो उल्टा लगा दें ऐसे और यहाँ पे विनाइट्रीकरण लिखेंगे तो समझ जाएगा ना कि जो नाइट्रेट है उसको वापस एन टू के रूप में वायुमंडल भेज दिया है। ठीक है, तो यही तो है चक्र। और हमने ये भी देखा था कि जो नाइट्रेट होती है उसे डायरेक्ट प्लांट ले लेते हैं, तो कुछ तो हास हो जाती है ज़मीन में, नष्ट हो जाती है, और कुछ को क्या ले लेते हैं, प्लांट। तो ये पूरा सिस्टम हमारा वायुमंडल की नाइट्रोजन का है। तो ये है भाई आपकी नाइट्रोजन चक्र। तो इसके ज़्यादा चांस हैं इस बार क्वेश्चन पेपर में आने के, अभी तक नहीं आया है, हो सकता है पूछ ले। ठीक है, तो आप इसको बनाओ और एक बार प्रैक्टिस देखो, विदाउट प्रैक्टिस के नहीं है, मैं जादूगर नहीं हूँ, है ना। मेरा काम समझाने का है, जितना कंसेप्ट मैं आपको दे सकता हूँ आपके लिए देता हूँ। ठीक है, हाँ, ऐसे नहीं बनते, बहुत मेहनत हमें भी इसमें इन पर करनी पड़ती है ना। कोई भी काम हो हर चीज़ में मेहनत होती है, तो आप भी इस पर प्रैक्टिस करना, आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा। ठीक है भाई, तो बनाओ इसको फटाफट। तो इसको बनाने के बाद आज हमारा ये बारहवां चैप्टर कंप्लीट है और इस यूनिट का एक लास्ट चैप्टर रह गया है, तेरहवां चैप्टर। ठीक है, तो उस तेरहवें चैप्टर की हम बात करेंगे। और मैं आपको बता दूं, थोड़ी पीडीएफ की इसलिए वो आ रही है क्योंकि जो नोट्स हैं वो मेरे पास तो है नहीं, है ना, जो ओल्ड स्टूडेंट है उसके पास हैं, तो कई बार वो थोड़ा लेट हो जाता है ना, समझ रहे हैं, फ़ोटो वोटो सेंड करने में उससे मुझे क्या फिर बनाना पड़ता है पीडीएफ में ना, तो वैसे शायद डाल दूंगा मैं अब, है ना। <coughs> ठीक है भाई, चलिए तो बाकी बातें करेंगे अब कल।